दोस्तों आंखें संभाल कर बैठिएगा, क्योंकि आज हम आपको एक ऐसे खजाने में प्रवेश करवाने के लिए ले जा रहे हैं जो पहले आपने कभी नहीं देखा होगा। इसके साथ ही आपके घर में कोई बड़े बुजुर्ग हो तो उनको साथ में लेकर ये वीडियो जरूर देखिएगा, ताकि वे और डिटेल से बता पाए कि उनका दौर भी क्या दौर हुआ करता था जिस समय ये चीजें चलती थी। दोस्तों आज हम ऐसे ही पहुंचे थे राजस्थान के चूरू जिले के सरदार शहर में, जहां पर सर ने एक से एक नायाब और antique चीजें समेट कर रखी हैं। यानी यहाँ पर ये एक कोई चौथा ही लोक है। तीन लोक तो आपने सुना होगा, आज चौथे लोक के भी दर्शन कर लीजिए। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका।
सर आपका भी स्वागत है, आप इतनी दूर से आए हैं, दर्शकों का भी स्वागत है।
जी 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 सर, मतलब हमको हम खींचे चले आए सर, आपने कलेक्शन ही इतना antique कर रखा है कि हमसे रहा नहीं गया।
बिल्कुल सर, ये मेरा सौभाग्य है कि आप लोग आए हैं, तो आइए देखते हैं।
जी जी जी, कहाँ से शुरू करेंगे सर?
बिल्कुल सर, यहाँ से दिखाते चले जाइए आप। लकड़ी के संदूक हैं, फिर आप देखेंगे कि इस पे भी इंजॉय लिखा हुआ है। मैंने अभी आपको बोला कि लाइफ इंजॉय करने के लिए है। इंजॉय कोको कोला पुराने ज़माने में इस पेटी के अंदर कोल्ड ड्रिंक को ठंडा करके हमको दिया जाता था, उस वक्त फ्रीज का दौर नहीं था।
जी उसके बाद सर यहाँ पर ये एक और लकड़ी की संदूक है। सर बचपन में ऐसी संदूक हमने हमारे स्कूल में देखी थी जो सर ताला लगाकर रखते थे और किसी को हाथ नहीं लगाने दिया जाता था।
बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल सर, ये उसी तरह के संदूक हैं। फिर आप देखेंगे इस संदूक को थोड़ा सा जूम करके दिखाइए, बिसाऊ सरकार, मतलब ये दरबार का गल्ला है, आ, किसी आ, फोर्ट से लाया गया है बिसाऊ।
मतलब राजा महाराजाओं के राज के टाइम का गल्ला है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल।
जी उसके बाद यहाँ पर एक पुराना रेडियो है। और सर ये काफी मतलब रोबोटिक संदूक हमें दिख रही है मेटल की कोई, ये क्या हो सकता है सर?
ये सर लोहे का संदूक है और ज़रा आप जूम करके अपने कस्टमर दर्शकों को दिखाएंगे, यहाँ पे कुछ फ्रीड कूपर लिखा हुआ है।
जी।
तो ये फ्रीड कूपर कंपनी जर्मनी की कंपनी थी 1841 की, जो कि आर्मी टैंक बनाने का काम करती थी, उसके द्वारा इस संदूक को बनाया गया है।
जी
आप देख सकते हैं कि देखने में भी ये काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। इसमें या तो खजाना या आर्मी के कुछ असले वगैरह रखने और लेना लाने ले जाने के लिए काम में लिया जाता होगा।
बिल्कुल हो सकता है सर। और उसके बाद सर यहाँ पर ये एक तिजोरी है सर, मतलब तिजोरी ही है ना?
बिल्कुल सर, इससे तिजोरी है।
सर पुराने समय में ये तिजोरियां इतनी भारी क्यों हुआ करती थी?
सर पुराने समय में बैंक लॉकर्स नहीं थे और लोगों को बैंकों पे इतना भरोसा भी नहीं था, तो लोग अपना जो भी धन था वो घर पे ही रखते थे इस तरह की तिजोरी में,
जी। अच्छा, ताकि सर इन तिजोरियों को कोई उठाकर भी लेके नहीं जा पाए।
उठा के भी नहीं ले जा सकता और इनको तोड़ना भी पॉसिबल नहीं था उस दौर में।
जी
और फिर आप इधर से दर्शकों को दिखाते हुए चलिए।
जी सर, यहाँ पर दोस्तों कुछ पुराने बर्तन रखे हुए हैं। ये फैन है जो एक स्टीम से चलता है, मतलब केरोसिन से चलने वाला। और यहाँ पर पुराना हारमोनियम रखा हुआ है सर ने, मतलब यहाँ पर एक ग्रामोफोन है, यहाँ पर कई सारी मेटल की संदूक हैं। सर और क्या-क्या चीजें हैं यहाँ पर सारी?
सर आप देखें कि पीछे काफ़ी बर्तन रखे हुए हैं पीतल के। फिर एक वॉकिंग स्टिक दिखा दीजिए। देखिए इधर आपके पास में वॉकिंग स्टिक, तरह तरह की वॉकिंग स्टिक जो कि पुराने ज़माने में स्टेटस सिंबल भी हुआ करती थी और बुजुर्ग लोग यूज़ करते थे, दोनों यूज़ थे इनके।
जी।
फिर आप एकदम लास्ट में ऊपर दिखाएंगे, बहुत बड़े बड़े बर्तन हैं जिनमें घी, तेल, पानी इस तरीके की चीज़ें स्टोर की जाती थी, खाना पकाया जाता था।
जी।
ये जो बड़े बर्तन हैं वो जॉइंट फैमिली का संदेश दे रहे हैं कि जॉइंट फैमिली होती थी पुराने ज़माने में। और फिर आप देखेंगे लकड़ी की बनी हुई परात, आप देखेंगे इतनी बड़ी परात, ये फिर से जॉइंट फैमिली का संदेश दे रही है।
जी।
इतना आटा गूंथा जाता था, फिर खाना बनाया जाता था। फिर आप देखेंगे कुछ मिट्टी के बर्तन हैं, कुछ चमड़े के बर्तन हैं, कुछ चीनी मिट्टी के बर्तन हैं। जो धातु का युग था उससे पुराने युग में इस तरह के बर्तन हुआ करते थे। उसके नीचे वाले अगर आप स्लैब में जाएंगे तो सभी म्यूजिक सिस्टम वहाँ पे रखे गए हैं, टेप रिकॉर्डर रखा गया है, ग्रामोफोन रखा गया है, सितार वायलिन रखा गया है, रेडियो रखा गया है, बेंजो टाइप के कुछ इंस्ट्रूमेंट है जो समय की कमी के कारण हम आपको खोल के नहीं दिखा पाएंगे।
जी। जी।
और एक ऐसा टेप है जिसके अंदर कैसेट का कुछ अलग ही साइज डलता था जो कि कार में यूज़ होता था। आप देख सकते हैं कि उसमें नॉर्मल से बड़ा साइज लगेगा उस टेप में।
बहुत बड़ा है सर, बिल्कुल थोड़ा सा बड़ा है सर।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल।
जी जी।
फिर आप देखेंगे कि हमारे भारत में, हिंदुस्तान में दूध दही की नदियां बहा करती थी, ऐसा कहा गया है। तो उस बात का भी मैं आज आपको प्रमाण देता हूं कि कैसे दूध दही की नदियां बहा करती थी। आप देखेंगे कि एक मैं आपको मथानी दिखाने जा रहा हूं, वो ये प्रूफ करेगी कि पुराने ज़माने में दूध दही की नदियां हमारे हिंदुस्तान में बहा करती थी। आप मथानी का साइज़ देखेंगे कि किस तरह की मथानी है और इससे अपन अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये
दोस्तों ये काफी बड़ी है और इसको सर चलाया कैसे जाता था?
इसको दो लेडीज मिलके चलाती थी। इसका बाकी का पार्ट, एक तो रस्सी यूज आएगी, नीचे बड़ा मिट्टी का बर्तन होगा ऐसा, लेकिन काफी बड़ा होगा वो बर्तन, और रस्सी से इस मथानी को चलाया जाएगा।
जी। जी।
तो आप देख सकते हैं कि अगर इतनी बड़ी मथानी यूज होगी तो हमारा देश वाकई में सोने की चिड़िया था और यहाँ पे दूध दही की नदियाँ बहा करती थी।
बहुत बड़ी बात बता रहे हैं और सर का बहुत बहुत शुक्रिया कि सर ने इन सारी चीजों को आज भी संजो कर रखा हुआ रखा हुआ है। और सर उसके बाद यहाँ पर ये कुछ और बर्तन है, ये क्या चीज है सर?
सर ये तांबे की कुंडी है जिसके अंदर अनाज रखा जाता था घरों में।
जी।
फिर आप देखेंगे छोटी सी अंगीठी है जिस पे खाना पकाया जाता था।
जी।
फिर आप देखेंगे रेडियो है, म्यूजिक सिस्टम था। फिर आप देखेंगे छोटे छोटे चरखे हैं, मोबाइल चरखे हैं।
जी।
और इसी के
ताकि इनसे सूत वगैरह काटा जाए और पुराने समय के लोग इन्हीं से कपड़ा वगैरह बनाया करते थे।
बिल्कुल बिल्कुल सर, इसी के साथ आप देखेंगे एक वायर की केबल है जो स्पेशल है जिसपे शीशे का खोल है। सर अभी अपन अगर बिजली का वायर लाते हैं तो उसके ऊपर रबड़ का खोल आता है और उसकी लाइफ बहुत लिमिटेड होती है। आप देख पाएंगे कि पूरी कॉयल बनी हुई है वायर की, मेड इन इंग्लैंड है। और शीशे शीशे का मतलब मैं दर्शकों को समझाना चाहूँगा, शीशा मतलब ग्लैड धातु, जैसे पीतल, तांबा, लोहा, वैसे ही ग्लैड है, धातु है शीशा, जो कि फ्लेक्सिबल होता है और उसी का ये बिजली का वायर बना हुआ है।
धातु। जी। जी।
फिर आप नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे ये औंखली, पत्थर की औंखली देखेंगे, इसी के साथ आप लकड़ी की औंखली देख पाएंगे, लकड़ी की औंखली देख पाएंगे।
जी सर,
ये पुराने ज़माने का मिक्सर ग्राइंडर है, आप देखेंगे औंखली पत्थर की भी है, लकड़ी की भी है। उसी के साथ आप देखेंगे आटा चक्की पत्थर की, पुराने ज़माने का फिर से मिक्सर ग्राइंडर, और आप साथ में ही बेलन का साइज देख सकते हैं सर।
बहुत भारी है सर।
हमने सुना है कि बुजुर्ग लोग पहले पुराने ज़माने में इतनी रोटियां खाते थे, उतनी रोटियां खाते थे, तो इस बेलन से अपन आइडिया लगा सकते हैं कि वाकई में उनके शरीर किस तरह के हुआ करते थे और उनकी खुराक कैसी हुआ करती थी।
जी सर।
आप देखेंगे चकला भी बड़ा है और बेलन भी बड़ा है।
जी।
फिर आप देखेंगे एक आटा चक्की फिर से आप देख पाएंगे।
ये काफी बड़ी है सर, और पुराने समय में लोग इनको इस प्रकार से हाथों से घुमाकर बीच में अनाज डालते थे और साइड में आटा निकलता था। सर अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो ये तो सारा पूरा बचपन वाला ही सेक्शन है। यहाँ पर कुछ कारें हैं, कुछ बाइक्स है सर ये, और यहाँ पर भी कुछ सामान है सर, ये क्या चीजें हैं?
ज़रूर आप देखेंगे ये बच्चे का पालना है, छोटे बच्चे इस तरह के पालने में सोते थे।
उसके बाद ये आर एक्स हंड्रेड जो बड़ी प्यारी सी आवाज के साथ चमचमाती सड़कों पर दौड़ा करती थी किसी जमाने में।
बिल्कुल सर, बिल्कुल। फिर इसको गवर्नमेंट ने भी बैन कर दिया था इसके पिकअप के कारण।
जी।
और फिर आप देखेंगे बहुत ही लाजवाब bike Jawa, Jawa and Yezdi ये कंपनी हुआ करती थी जिसने अब फिर से बाइक लॉन्च कर दी है, लेकिन वो बात नहीं है जो पुरानी बाइक में थी।
Jawa,
फिर आप देख सकते हैं तीन लम्ब्रेटा स्कूटर अलग-अलग, जिसमें दो इटालियन है, एक इंडियन है।
जी।
फिर से मैं आपको दिखाना चाहूँगा ये नेम प्लेट, ये बाबूलाल जी शर्मा जो मेरे अंकल हैं उनके द्वारा प्रदर्शनी में सजाने के लिए मेरे को भेंट के रूप में दिया गया है। वो जब भी चाहें अपना स्कूटर वापस भी ले सकते हैं।
जी। जी।
तो ऐसे ही कोई भी दर्शक अगर अपनी चीज़ को मेंटेन ना कर पा रहा हो, रखने की जगह नहीं हो, तो इस म्यूजियम में सजाने के लिए दे सकता है उसकी चीज़ को।
जी। और दोस्तों आ, सर थोड़ा सा मैं आपको रोकना चाहूंगा। दोस्तों इन स्कूटर की एक खासियत हुआ करती थी, उस दौर में भी स्कूटर के साथ पहला ऐसा व्हीकल हुआ करता था जिसके साथ स्टेपनी हुआ करती थी सर।
बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल, ये बहुत बढ़िया ऑप्शन था।
वो तो जी।
स्टेपनी तो होनी ही चाहिए। आजकल अपन बाइक में देखते हैं कि स्टेपनी नहीं होती है तो पंचर होने के बाद में कस्टमर को बहुत परेशान होना पड़ता है, जबकि स्कूटर्स में स्टेपनी आया करती थी तो कहीं भी अगर पंचर हो तो अपन स्टेपनी चेंज कर सकते हैं।
जी। जी।
और फिर आप देखेंगे एक छोटी सी कार हमारे द्वारा बनाई गई है, लकड़ी की कलाकृति है और ये धकेल के चलेगी और इसका स्टीयरिंग जस्ट उठाते ही निकल जाएगा, तो आगे का जो बोनट है वो स्टडी टेबल का रूप ले लेगा, पीछे बच्चा बैठेगा, पीछे स्कूल बैग आएगा। इस तरह से ये कार बच्चों के खेलने के भी काम आएगी, स्टडी में भी काम आएगी। फिर आप देख सकते हैं एक छोटी सी बाइक, बहुत ही सुंदर प्यारी रेड कलर की राजदूत जी टी एस 175।
जी। जी सर। मतलब राजदूत बाइक में भी ये सबसे पुरानी है सर।
बिल्कुल सर, आप देख सकते हैं ये सबसे पहले बॉबी पिक्चर में दिखाई गई थी, तो इसका निकनेम भी बॉबी हो गया था इस बाइक का। ऋषि कपूर जी ने इस बाइक पे, अ, अपना फिल्म फिल्माई थी।
और इसके टायर काफी छोटे हैं सर, स्कूटर जैसे।
बिल्कुल सर, ये स्कूटर के टायर हैं लगभग।
मतलब सर ये दुनिया की ऐसी बाइक होगी जिसके टायर स्कूटर जैसे, लेकिन हाइट लगभग बाइक बाइक जितनी ही है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, फिर आप एक फिर से आर एक्स हंड्रेड देख सकते हैं और फिर आप देखेंगे यजदी, जैसे अभी आपको बताया यजदी एंड जावा कंपनी हुआ करती थी।
जी।
फिर आप नायाब एक मोपेड देखेंगे, लक्ष्मी, नाम भी लक्ष्मी।
जी जी जी। सर ये साइकिल है या क्या चीज है सर?
सर ये मोपेड है और रनिंग कंडीशन में इन सभी के वीडियो अपन कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं दर्शकों के लिए, सभी के रनिंग वीडियो हैं मेरे पास।
बिल्कुल बिल्कुल।
फिर आप देखेंगे अपने देश की धड़कन रॉयल इनफील्ड बुलेट, ये इसका काफ़ी पुराना मॉडल है जिसमें गियर और ब्रेक उल्टी दिशा में हुआ करते थे।
काफी यूनिक है सर। मतलब ब्रेक इस साइड में है सर, गियर इस साइड में।
बिल्कुल, और इसमें एक मीटर दिया हुआ है जिसको पंप वाली मोटरसाइकिल भी कहते थे, कुछ इसके अलग-अलग नाम होते थे। इस मीटर में प्रेशर बना के इसको स्टार्ट किया जाता था।
जी। सर हमने सुना है कांटा मिला के स्टार्ट करना, वो गाड़ी यही है।
वही वही कांटा मिलाने वाली, बिल्कुल बिल्कुल आप सही कह रहे हैं।
अच्छा अच्छा।
एक मिट्टी का बर्तन बना हुआ है, गोबर मिट्टी से बर्तन बनाया गया है जिसमें अनाज को स्टोरेज किया जाता था। अनाज काफी समय तक इसमें सुरक्षित रहता था, किसी भी तरह का कीड़ा या घुन नहीं लगता था। फिर आप दर्शकों को दिखा सकते हैं ऊपर कपड़े का फैन, रस्सी खींच के चलाने वाला, ये उस जमाने का है जिस जमाने में ना ही बिजली थी, ना ही किसी तरह का हवा, हवा का और कुछ साधन नहीं हुआ करता था।
जी। जी, मतलब सर इसको ऐसे दूर से ऐसे खींच के हवा करके आ, हिलाया जाता था।
सर जो, जो रस्सी है वो रूम के बाहर रहेगी, रस्सी का दूसरा छोर है, पंखा रूम के अंदर रहेगा।
अच्छा।
एम्प्लॉय लोग रस्सी को खींच के चलाएंगे और पंखा इस तरह से हिलेगा और हवा देगा, ठंडी ठंडी मीठी मीठी हवा देगा।
जी।
और आप
उस उस जमाने की सर बात ही कुछ और हुआ करती थी। मतलब एक तरीके से हम एक ऐसी जगह आ गए हैं जहां सुई से लेकर जहाज तक हर चीज मौजूद है जी।
फिर आप देखेंगे बैलगाड़ियां पुराने ज़माने की। एक गाड़ी आप देखेंगे जिसमें रानी के बैठने की बैलगाड़ी है, जो कि अपनी पर्दा प्रथा को बखूबी बता रही है कि पुराने ज़माने में पर्दा प्रथा हुआ करती थी और इसमें दुल्हन और रानी और बड़े घराने की औरतें बैठ के जाया करती थी।
जी।
उसी के पास में आप देखेंगे दोबारा फिर लकड़ी के टायर से बनी हुई बैलगाड़ी। सभी गाड़ियों में लकड़ी के टायर हैं। फिर गाड़ी के नीचे एक छोटी गाड़ी और आप देख पाएंगे। क्या आप बता पाएंगे कि उसको कौन खींचेगा?
बिल्कुल सर, वहां पर सर उसको भी बैल ही खींचते होंगे, बैल घोड़े।
नहीं सर, इतना, इतना छोटा और मतलब घोड़ा और बैल कहां से आएगा इतना छोटे साइज का, कैसे खींचेगा उस गाड़ी को?
जी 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 सर आप ही बताइए, क्योंकि हम तो पहली बार देख रहे हैं इन चीजों को।
सर ये आप दोनों गाड़ी दिखा सकते हैं दर्शकों को, एक उस, उसके नीचे है, एक इधर रखी हुई है, दोनों में छोटे टायर है, छोटी गाड़ी है।
जी।
ये गॉट कार्ट है सर, कहीं भी आपको किसी दूसरे म्यूजियम में देखने को नहीं मिलेगी। ये बकरा गाड़ी है, ये सिर्फ हमारे एरिया में मिलेगी और सरदार शहर के भंसाली परिवार में इस तरह की गाड़ी हुआ करती थी, ऐसा मैंने सुना है।
जी। जी जी जी। यानी दोस्तों बकरे से चलने वाली यहाँ पर गाड़ी रखी गई है, ये भी आप देख सकते हैं। और यहाँ पर सर ने ऊपर की ओर कई सारे आ, ये क्या चीजें हैं सर?
ये सर कैमल राइडिंग के लिए है, दो जने बैठ के कैमल पे राइडिंग करेंगे। आप देख सकते हैं किस तरह से पुराने ज़माने में यही साधन हुआ करता था राइडिंग के लिए।
जी। जी।
और फिर मैं आपको कुछ चीज़ें छूट गई है वो भी दिखाना चाहूँगा। मेड इन इंग्लैंड साइकिल आप देख सकते हैं, पुराने ज़माने की, दो डंडे वाली, और इसमें ब्रेकिंग सिस्टम भी स्पेशल है।
दो डंडे वाले,
आप देखेंगे कि एक ही ब्रेक से आगे और पीछे के दोनों ब्रेक कवर करेगा, एक ही हैंडल, एक ही लीवर देखेंगे।
मतलब दोनों तरफ के ब्रे, ब्रेक हिल रहे हैं सर।
बिल्कुल बिल्कुल ये दोनों को मेंटेन करेगा। ऐसा नहीं है कि आपसे गलती से अगर एक ब्रेक आगे वाला लग गया तो आप गिर जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है।
सर मैं ये, यहाँ पर ये कुछ ताला लगा हुआ है सर, यूनिक।
हाँ सर, इसके बारे में मैं कुछ नहीं बता सकता, किसी ने अपने हिसाब से लगाया है। अब इस साइकिल का भी दौर जब टाइम आएगा तो इसको भी थोड़ा रीफिनिश किया जाएगा, टायर डलवाए जाएंगे और इसका भी आनंद लिया जाएगा।
जी बिल, बिल्कुल
जैसे कि अभी मैं इन सभी बाइक्स और कारों का आनंद ले रहा हूँ। ये साइकिल अभी लास्ट में आई हुई है म्यूजियम में, तो इसका भी आगे आनंद लिया जाएगा।
जी
सामने आप देखेंगे कि राजा का लेटर लिखा हुआ है, कपड़े पे लिखा गया है, फ्रेमिंग हमने किया है, शाह आलम सेकंड, जिसपे जगह जगह चपड़ी की दरबार की मोहर लगी हुई है। हैदराबाद के नवाब थे, उनके द्वारा ये लेटर लिखा गया है, लिखवाया गया है, कपड़े पे लिखा है। और ना ही ये भाषा अरबी, उर्दू, उर्दू, फारसी इन भाषाओं से हटके कोई पुरानी भाषा है जिसपे कि ऊपर कुरान की दो आयतें लिखी है, लेकिन नीचे जो मैसेज लिखा गया है वो पढ़ नहीं पाए हैं कुछ।
जी। दोस्तों अगर आप में से किसी को कुछ समझ में आया हो या भाषाओं को जानने वाले हो तो वो हमें कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि पाकिस्तान से भी हमारे कई सारे व्यूअर हैं जो सर हमारे वीडियोस देखते हैं। उसके बाद सर यहाँ पर इन कांच वाले सेक्शन में आपने कई सारी चीज़ें रखी हुई है।
जी सर, आप देख पाएंगे कि शोकेस बना के इसमें लाइटिंग सिस्टम है, लेकिन अभी बिजली नहीं होने के कारण हम आपको बहुत क्लियरली, लीजिए सर, आपका बहुत ही बड़ा सौभाग्य है कि लाइट आ गई है।
जी
तो भाई साहब आप इनको एक बार सभी अलमारियों में से लाइटिंग कर दी गई है, उधर से आप दिखाते हुए लाइए।
जी। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कई सारी चीज़ें हैं, ज्योमेट्री बॉक्स हैं, यहाँ पर पुराने ज़माने के बर्तन हैं और भी कई सारी चीज़ें हैं।
मेरी खाली या बना लियो, तीनों के बना लियो, बनाओ बनाओ तो बनाओ बनाओ फटाफट बनाओ बनाओ, बस बस
यहाँ पर ये वही वाला चौसर है जो राजा महाराजा खेला करते थे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर भी कुछ बर्तन है, शायद चांदी के हो सकते हैं, जो सर ने बड़ी प्यार से सहेज के रखे हुए हैं।
जानो है पापा जी ने भी आप।
और दोस्तों यहाँ पर नीचे की ओर चमड़े के बर्तन हुआ करते थे, मतलब सबसे पहले पत्थर के, उसके बाद लकड़ी के, उसके बाद चमड़ों के बर्तन बनाना सीख लिया लोगों ने, और जिनमें पानी, दूध, दही वगैरह चीज़ें भी रखी जा सकी होंगी।
हनुमान जी सेठिया से मिलन जावे है और एक जगदीश जी के कोई बैठन जाना, जगदीश जी कोई बैंक में प्रजापत।
और उसके बाद यहाँ पर कई सारे टिकट है, यहाँ पर बाट है, और यहाँ पर भी सर ने कई सारे बाट कलेक्ट करके रखे हुए हैं, जिसमें सिंधिया स्टेट के वगैरह जो सांप वाले निशान वाले बाट हैं वो भी मौजूद हैं। और यहाँ पर पुराने समय की संदूकें रखी हुई है। सर ये संदूकें क्या काम में यूज आती थी?
सर ये मल्टीपर्पज़ आइटम होते थे, पैसे भी डालते थे, मेडिसिन भी डाल सकते हैं और तरह तरह की दवाइयाँ, सौंफ, इलायची, और खाने की किसी भी चीज़ ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं आप, मल्टीपर्पज़ बॉक्सेज हैं।
जी। उसके बाद यहाँ पर आ, सिगरेट बॉक्स वगैरह सर ने रखे हुए हैं। अच्छा सर, आपने इतनी सारी चीजें समेट कर रखी है सर, ये इम्पॉसिबल सा काम लगता है, ये कैसे किया सर आपने?
सर सबसे पहले तो मैं भगवान का इसके लिए शुक्रिया करना चाहूँगा कि भगवान ने मेरे को ऐसा मौका दिया है।
जी।
दूसरी बात, मेरे पिताजी भी इस चीज़ का व्यापार भी करते हैं और उनको बहुत ज़्यादा शौक़ है इन सब चीज़ों का। 90% चीज़ें उन्हीं की इकट्ठी की हुई है और फिर मेरा भी इसमें कुछ सहयोग रहा है, मैं भी उनसे सीख रहा हूँ कि क्या चीज़ किस काम में आएगी, किस तरह से उसको परचेज़ करना है, क्या उसकी प्राइस होनी चाहिए। और वैसे इन चीज़ों की कोई प्राइस नहीं होती, इनका तो बेमोल चीज़ें हैं, ये अनमोल चीज़ें हैं।
अनमोल चीजें हैं सर।
जिसको ज़रूरत है उसके लिए तो चीज़ है और जिसको ज़रूरत नहीं है तो उसके लिए कबाड़ है।
जी सर।
और फिर मेरे बेटे को भी इन चीज़ों का बहुत शौक़ है। आपको एक बार एक छोटी सी अलमीरा खोल के और दिखा दी जाए कस्टमर्स को, दर्शकों को कि किस तरह से पुराने बर्तनों को रीफिनिश करके नया रूप दिया गया है। आप देखेंगे सभी पुराने बर्तन हैं और इनको रीफिनिश कर दिया गया है। अब ये मिठाई डाल के गिफ्ट देने में काम आएंगे, सौंफ इलायची डाल के, ड्राई फ्रूट डाल के गिफ्ट देने में काम आएंगे। देखेंगे छोटे-छोटे सेक्शन हैं जिनमें बहुत सा सामान भरा हुआ रखा है।
और सर सबसे बड़ी बात यह है कि काफ़ी यूनिक है, काफ़ी antique है और पुराने चीज़ों को रिनोवेशन करके नया किया गया है सर।
बिल्कुल सर, क्योंकि ये कुछ चीज़ें ऐसी कंडीशन में आती है कि इनको हाथ लगाना भी मुश्किल हो जाता है, इतनी गंदी कंडीशन में आती है, तो इनको साफ करना ज़रूरी हो जाता है।
जी।
और कुछ अगर ऐसी नायाब चीज़ें हो जो हमारे को मिलने की, दोबारा मिलने की उम्मीद ना हो, तो उसके साथ हम किसी भी तरह का छेड़छाड़ नहीं करते हैं, उसको अपने मूल रूप में ही रखते हैं।
जी। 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 जी।
जैसे कि आप देख पाएंगे ये बैलगाड़ियाँ, इनको अपने मूल रूप में रखा गया है। कुछ बाइक्स ऐसी है जैसे यजदी है, लक्ष्मी है, इनको अपने मूल रूप में रखा गया है। कपड़े का फैन है जिसको मूल रूप में रखा गया है। इन पुरानी चीज़ों के साथ छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए। इसी के साथ आप चलता हुआ एक made in England, made in Italy fan भी आप दर्शकों को दिखा सकते हैं, जिनकी
दोस्तों आप देख सकते हैं इसकी हवा भी काफ़ी हम महसूस कर पा रहे हैं, काफ़ी अच्छी हवा है और काफ़ी भारी लगता है सर।
सर इसकी एक ताड़ी में इतना वजन है जितना कि आज के नए पंखे में वजन होगा, उतना इसकी एक ताड़ी में ही वजन है। और
सर बिजली भी ज़्यादा खर्च करता होगा थोड़ी?
सर ऐसा कुछ नहीं है, थोड़ा सा फ़र्क है बिजली की खपत में, क्योंकि मैं थोड़ा बहुत इलेक्ट्रिक का भी नॉलेज रखता हूँ, काम करता हूँ।
जी। जी। जी।
तो जो नई कंपनी आई उन्होंने कस्टमर का माइंड वॉश किया और पुराने पंखे उतरवा दिए, ये कहकर कि बिजली ज़्यादा खाते हैं, जबकि बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है।
जी।
अगर बिजली थोड़ी सी ज़्यादा खाते हैं तो ये मेंटेनेंस फ्री है सर। आज ये 100 साल से, 50 साल से, 70 साल से चल रहे हैं, अभी तक हमने इनकी ऑयलिंग ग्रीसिंग भी नहीं करवाई है।
बाकी नए वाले पंखे सर 15-20 साल में खोल के फेंकने ही पड़ते हैं।
नहीं सर, 15-20 साल भी लाइफ नहीं है।
नहीं है
आज आप देखें, फिर आपको मैं एक छोटी सी चीज़ दिखाना चाहूँगा। ये बर्तन पाइपें लगा हुआ बर्तन सर, ये किस चीज़ में काम आ सकता है?
सर ये ऐसा हो सकता है कि इसमें पानी भरकर दो इकट्ठ लोग इसको उठाकर ले जाएं कहीं?
नहीं नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं है,
क्योंकि सर इसमें डंडे जैसी आकृति है।
डंडे नहीं है सर, ये डंडे नहीं है, ये पाइपें हैं। ये किसी भी चीज़ का अर्क निकालने के काम में आता था, आयुर्वेदिक दवाइयाँ बनाने के काम में आता था, और अगर सरल भाषा में आपको बताया जाए तो ये शराब बनाने के काम में आता था।
जी।
वाइन मेकर है, आप देख सकते हैं।
अच्छा। जी जी। दोस्तों आपको बता दें कि सर का सरदार शहर में लगभग 5-6 किलोमीटर की दूरी पर बड़ा ही प्यारा सा म्यूजियम है। यहाँ पर आप विजिट करके देख सकते हैं। उसके अलावा सर का फर्नीचर का काम है, काफ़ी antique और यूनिक फर्नीचर और antique चीज़ें सेल और बाई भी करते हैं। सर कोई आपसे कांटेक्ट करना चाहे तो वो कैसे कर सकता है?
सर मेरे से आप व्हाट्सएप पे दर्शक कांटेक्ट कर सकते हैं।
जी।
Nine six six zero five two six seven nine four मेरा व्हाट्सएप नंबर है।
जी।
आपसे रिक्वेस्ट है कॉलिंग ना करें, व्हाट्सएप करें, सभी को जवाब दिया जाएगा। और फिर आप देखेंगे कि लकड़ी में कितनी सुंदर कलाकृति की गई है। इसी के साथ आप ऊपर एक वॉल हैंग प्लेट दिखाएंगे जिसमें एक आदमी शेर के साथ युद्ध कर रहा है। अपने भारत है वो वीरों की धरती थी। आप देख सकते हैं कि शेर के साथ शकुंतला ने अपने बेटों को शेरों के साथ पाला था।
सर महा, महाराणा प्रताप सिंह जी का भी एक किस्सा है, शेर के साथ वो लड़ाई करते थे।
भरत शकुंत बिल्कुल सर। और गंगा सिंह जी का भी किस्सा है, जो हमारे पास में जो हमारा रियासत है वो बीकानेर रियासत थी, उसके राजा थे गंगा सिंह जी।
जी।
उन्होंने भी एक शेर को चीर दिया था, जबड़े से पकड़ के और पूरा चीर के दो टुकड़ों में कर दिया था शेर को। तो ऐसे ऐसे हमारी धरती पर वीर हुए हैं जिनको मैं सत सत नमन करता हूँ, दिल से नमन करता हूँ।
जी।
और फिर शकुंतला की बात चल रही थी, देवी शकुंतला जिसने अपने बच्चों को जंगल में ले जाके शेरों के साथ पाला था, भरत जिसके बेटे का नाम था, और इसी भरत पे हमारे देश का नाम भारत पड़ा है।
जी।
ये सब बात, बातें बताते हुए मेरे सीना है वो गर्व से फूला समाना समा नहीं रहा है सर।
जी।
और मैं अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहा हूँ इस भारत देश की धरती पर जन्म लेके, और इन पुरानी चीज़ों को सजो के रखने के लिए मैं भगवान को और मेरे सभी परिवारजनों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। दर्शकों का भी बहुत बहुत आभार है, आप लोग आए हैं, आपका भी बहुत बहुत आभार है।
जी। और सर हमारी पूरी व्यूअरशिप की तरफ से आपका बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने इतनी चीज़ें संभाल कर रखी है। सर आज हम घर में कुछ छोटी मोटी एक चीज़ों का मेंटेनेंस नहीं रख सकते और आपने पूरा आलीशान इतना बड़ा म्यूजियम बनाया हुआ है, संभाल के रखता है, रखा हुआ है।
अगर कोई विजिटर्स आते हैं, बाई कार आते हैं, तो एक ग्रुप का पाँच सौ रुपये चार्ज है देखने का, और वो अगर परचेजिंग करते हैं, पाँच हज़ार रुपये की परचेजिंग कर लेते हैं, तो उनसे किसी भी तरह का कोई विजिटर्स चार्ज नहीं लिया जाता है।
जी। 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 जी।
लेकिन अगर सिर्फ देखना हो तो एक ग्रुप का चार्ज पाँच सौ रुपये।
जी। जी, यानी सर बहुत बड़ी बात है इतनी चीज़ें संजो कर रखना, उसके लिए हमारी व्यूअरशिप की तरफ से आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। दबा के शेयर कीजिएगा इसको जितना अधिक हो सके, ताकि नई पीढ़ियां पुरानी इन चीज़ों से रूबरू हो सके, इन्हें अपनी आंखों से निहार सके। बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी सर, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir.
Ji sir.